Hey guys welcome back तो LAP H L business loan auto loan eligibility इनकी निकालनी कैलकुलेशंस इनकम बेस्ड कैलकुलेशंस निकालनी। तो चार वीडियोस बेसिक कॉन्सेप्ट्स कवर करने के लिए आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो ये फिफ्थ video है और काफ़ी इंपॉर्टेंट video है ये। इसके अंदर हम जो Self-employed यानी कि Self-employed मीन्स अगर फर्म ने किसी चाहे प्रोप्राइटरशिप है, चाहे पार्टनरशिप है, चाहे कंपनी फॉर्म है या कोई और कॉन्स्टिट्यूशन है, अगर कोई कंपनी ने या कोई फर्म ने लोन के लिए अप्लाई किया है तो उस सेगमेंट के लिए हम एलिजिबिलिटी कैसे निकालेंगे, इसके बारे में ये video पूरा रहेगा आज का। तो ये video के लिए मैं अपना पूरा टाइम लूँगा, मैं कोई इसको 25-30 मिनट में ख़त्म करने की कोशिश नहीं करूँगा। इसको मैं फुल फ्लैज जितना मैं डिटेल में एक्सप्लेन कर सका उतना मैं एक्सप्लेन करूँगा आपको। पहले मैं सबसे पहले आपको calculator एक्सप्लेन करूँगा कि calculator कैसे कैसे बनाया मैंने, ताकि वो calculator आप खुद घर पे भी डिज़ाइन कर पाओ, राइट। Calculator बनाने के बना समझने के बाद then हम एक आध sample profit and loss account से हम एक एलिजिबिलिटी निकालना सीखेंगे कि कैसे हमने कैलकुलेशन को बनाया है। एक आध सिबिल रिपोर्ट से थोड़ा बहुत चीज़ें चेक करेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा इन चीज़ों में, बट फोकस एरिया ये रहेगा कि आपको कॉन्सेप्चुअली एक आइडिया मिल जाए कि कैसे एलिजिबिलिटी कैलकुलेट होनी है। रीज़न बीइंग कि आप जिस बैंक में भी काम करेंगे, जिस एनबीएफसी में भी काम करेंगे, वहाँ पे आपका कैलकुलेशन का मेथड स्लाइटली डिफरेंट हो सकता है, अप्रोच स्लाइटली डिफरेंट हो सकती है। कोई बैंक टैक्सेशन को लेस करता है, कोई बैंक टैक्सेशन को लेस नहीं करता, कोई बैंक किसी चीज़ क्रेडिट कार्ड की ऑब्लिगेशन लेता है, कोई बैंक क्रेडिट कार्ड की ऑब्लिगेशन को इग्नोर कर देता है। हर एक के अपने अपने रूल्स, हर एक के अपने अपने रेगुलेशंस हैं। तो आपके लिए मैं वैल्यू एडिशन क्या कर सकता हूँ, मैं जस्ट आपको एक कॉन्सेप्चुअल वे में सोचना सिखा सकता हूँ कि हम जो काम कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं, क्या सोच के कर रहे हैं, ताकि जब आप प्रैक्टिकली काम करना चाहें, चाहे आप फ्रेशर हैं चाहे आप एक्सपीरियंसड हैं, आप उसी सोच को लेके जाएं और जो चीज़ को सीखने में आपको वहाँ पे एक हफ्ता, दस दस दिन, पंद्रह दिन लगे, इस video के हेल्प से I hope आप उसको पंद्रह दिन के टाइम को कवर, पंद्रह दिन के टाइम को चार पाँच दिन में कवर कर लें, या मतलब आपका sixty to seventy percent organisation में टाइम सेव हो जाए, राइट। तो ये आपको एडिशनल एडवांटेज मैं देने की कोशिश करूंगा इस video के थ्रू। तो let us start. तो सबसे पहले मैं calculator के ऊपर आऊँगा। Let us open the calculator. Sorry, पीछे निकल गया। That is that is the calculator. तो देखिए ये calculator मैंने बनाया है, तो दो चार पांच बैंकों से मैंने रेफरेंस ली है, तो वहाँ पे चेक किया कि कैसे काम किया जाता है कैसे नहीं, तो उसके बेस पे मैंने एक क्रक्स के रूप में एक calculator बनाने की कोशिश की है ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। तो देखिए आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा इस चीज़ को। देखिए एलिजिबिलिटी कैलकुलेशंस हैं Self-employed के लिए, इनकम बेस्ड के लिए। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है एप्लीकेंट नेम। एप्लीकेंट मीन्स जो मेन एप्लीकेंट है जिसके नाम पे लोन होना है। तो जो मैं आज की video है तो ये फर्म, कोई फर्म का नाम यहाँ पे मैंने एबीसी प्राइवेट लिमिटेड लिख दिया, तो कोई पार्टनरशिप फर्म भी हो सकती है, प्रोप्राइटरशिप कंसर्न भी हो सकती है। तो यहाँ पे फर्म का नाम आएगा जो मेन एप्लीकेंट है जिसके नाम पे लोन होना है।
तो यहाँ पे मैंने लिखा कि उसकी 2022 फाइनेंशियल ईयर 2022 में कितनी इनकम थी, फाइनेंशियल ईयर 2021 में कितनी इनकम थी। अब यहाँ पे कई बैंक डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, मैंने दो साल उठाए हैं, कई तीन साल उठाते हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे एवरेज दो साल की लेके चल रहा हूँ। तो उसके बाद मैंने जो इनकम यहाँ पे डालेंगे, देखिए profit before tax, first income जो उनकी प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, वहाँ पे यहाँ पे लिखेंगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स 2022 का और 2021 का। देन हम उसकी एक सिंपल एवरेज करेंगे। काफ़ी ऑर्गेनाइजेशन एवरेज मेथड को फॉलो करती हैं, तो हम भी एवरेज मेथड को फॉलो करेंगे कि इस प्रॉफिट की हम एवरेज निकालेंगे। क्योंकि अगर 2021 में मान लीजिए 10,000 का प्रॉफिट था, यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट था, तो हम ये नहीं चाहते कि हम अपनी इनकम चालीस हज़ार के बेसिस पे कैलकुलेट कर दें। हालाँकि अगर आप डेड श्योर हैं कि उसका चालीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट ही कंटिन्यू होगा, तो माइट भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा भी कोई रूल हो कि इन दोनों को एवरेज करने की जगह आप लेटेस्ट इनकम के ऊपर कैलकुलेट कर दीजिए, माइट भी ऐसे हो सकता है। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि आपको कॉन्सेप्ट समझने की जरूरत है, एक रिजिड होने की जरूरत नहीं है कि ऐसे ही काम करना है, आइडिया समझने की जरूरत है। अब आइडिया से अगर बात चली है तो मैं आपको बेसिक आइडिया आपको पहले ही दे देता हूं। देखिए, आप किसी को LAP, H L, business loan, auto loan अगर आप दे रहे हैं तो आप लंबे टेन्योर के लिए लोन देते हैं। लैप आप 10 साल 15 साल के लिए भी देते हैं, Home loan तो 30 साल के लिए भी देते हैं, Auto loan यूजुअली 5 साल के लिए देते हैं, Business loan 3 से 5 साल के लिए आप देते हैं। जब आपने उस पर्सन को एक बार लोन दे दिया, उसके बाद आप जितने समय का आपने उसको लोन दिया, चाहे 10 साल चाहे 15 साल, मैं लैप की यहाँ पे बेसिक एग्जांपल लेके चलूंगा 15 साल का लोन, तो 15 साल के लिए आप उसको भूल जाते हैं। 15 साल के लिए आपको उसके पास जाना नहीं पड़ता। 15 साल में आपको कुछ नहीं पता वो कितना कमा रहा है कितना नहीं कमा रहा है, क्योंकि आप कोई भी मॉनिटरिंग डॉक्यूमेंट उससे लेते नहीं हो, उसका धंधा कैसे चल रहा है आपको नहीं पता, as long as your EMI is coming on time, right. तो इतने लंबे टेन्योर के लिए अगर आप किसी को लोन दे रहे हो और उसका आप एसेसमेंट कब कर रहे हो, आप आज की डेट में बैठ के असेसमेंट कर रहे हो, आप आज के दिन में आपके सामने उसकी जो परफॉर्मेंस है, जो उसने बिजनेस में अर्न किया, जो उसने कमाया, जो उसकी कमाई है, जो उसकी आज की ऑब्लिगेशंस हैं, वो आपके सामने आज की डेट में प्रेजेंटेड है। आपको ये नहीं पता कि 5 दिन बाद वो हो और लोन उठा ले, 3 महीने बाद उसकी सेल डिप मार जाए, आपको कुछ नहीं इस चीज का आइडिया। तो आपको आज की इनकम के बेस पे जब आप उसको पकड़ेंगे कि आज उसकी ये पोजीशन है, आज उसके ये फाइनेंशियल्स हैं, आज उसका ये प्रॉफिट है, और आपको अगर आप उसको 10 साल का या 15 साल का लोन दे रहे हैं तो आपको ये, आप ये अज्यूम कर रहे हैं कि ये जो प्रॉफिट है, ये जो कमाई है, ये जो उसका वेल्थ है, ये आगे 10 साल तक एज इट इज कंटिन्यूड रहेगी। देखिए आप कितना बड़ा रिस्क यहाँ पे सोच के चलते हैं। आप ये अज्यूम कर रहे हैं कि 10 से 15 साल उसकी इनकम के लेवल्स में कोई भी इंपैक्ट नहीं आएगा, राइट। तो अगर आप इन चीजों के बारे में सोच रहे हैं कि आज की इनकम को आप ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि 15 साल तक, 10 साल तक ऐसी चलती रहेगी इनकम, तो आपको जो आज की इनकम कैलकुलेट करनी है वो उस हिसाब से कैलकुलेट करनी है कि वो income as close to reality हो। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं?
आप जो इनकम आज कैलकुलेट करेंगे वो एज क्लोज टू रियलिटी होनी चाहिए एज पॉसिबल, राइट। उसमें कोई हाइपोथेटिकल चीजें नहीं होनी चाहिए। अब मान लीजिए इस एग्जांपल में मैं मान लीजिए मैं ये कहता हूं कि यहां पे प्रॉफिट उसने एक लाख रुपए का प्रॉफिट कमाया, राइट, एक लाख का प्रॉफिट कमाया, पर जब आपने profit and loss account check किया तो उसको दस लाख रुपए की लॉटरी इनकम लगी थी दो हज़ार बाईस में, राइट, या उसने कोई फिक्स्ड एसेट को बेचा था, उससे उसको दो लाख रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था। तो आप खुद अपने दिमाग में लगाइए कि ये क्या प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ जो फिक्स्ड एसेट है, क्या आप क्या दस साल तक उसको होता रहेगा, क्या दस साल इसकी कमाई खाता रहेगा वो? वो तो वन टाइम प्रॉफिट था, वन टाइम इनकम थी, तो वो क्या वो इनकम इस प्रॉफिट बिफोर टैक्स में आनी चाहिए थी? नहीं आनी चाहिए थी, क्योंकि ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स उतनी इनकम के साथ इन्फ्लेटेड है, राइट। वो दो लाख की इनकम भी इसमें जुड़ी हुई है तभी ये एक लाख निकला है। अगर वो दो लाख की इनकम ना होती profit on sale of assets की, तो शायद ये माइनस वन लाख पे बैठा होता, माइनस एक लाख रुपए पे। वो दो लाख रुपए की इनकम की वजह से यहाँ पे प्रॉफिट आ गया उसका। तो इन दैट वे आपको सोचना है कि income as close to operational और एज क्लोज टू रियलिटी आपकी होनी चाहिए। इस फंडामेंटल को आपको पकड़ के चलना है। तो यहाँ पे एवरेज आउट करने का भी क्या मोटिव होता है? एवरेज आउट करने का भी मोटिव यही होता है कि मैं कहीं दो हज़ार बाईस में उसने एक्सेप्शनली हायर प्रॉफिट कमा लिया, राइट, जो मेरे को लगता है कि माइट भी आगे सालों में वो कंटिन्यू नहीं करे, तो बैंक्स एनबीएफसी क्या करती हैं कि उनकी दो साल की इनकम की एवरेज लगा के चलती हैं कि ऑन एन एवरेज उसने कितना कमाया दोनों सालों में। हालांकि मैंने आपको फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि अगर आपको लगता है कि दो हज़ार बाईस में उसकी इनकम जो लेवल्स हैं वो that is that are more than enough to cover, मतलब that are reality, that are actual figures and that are expected to continue in future as well, तो आप ये चीज अगर आपका बैंक या एनबीएफसी अलाउ करती है तो इसका एनएफए डेविएशन भी ले सकते हैं कि दो हज़ार बाईस के ऊपर ही आप कंप्लीट कैलकुलेशन कर लें, दो हज़ार इक्कीस की को की साथ एवरेज आउट करके उसकी एवरेज कम ना करें, राइट। तो इस तरह से देखा जा सकता है, but that is subject to your internal rules and policies. तो एवरेज आउट हमने कर दिया। आगे परसेंटेज का मैंने फंडा लगाया, यहाँ पे मैंने क्या फंडा लगाया, ऑब्वियसली बैंक्स एंड एनबीएफसी लगाते हैं, तो परसेंटेज का फंडा लगाया। परसेंटेज का फंडा फंडे का मतलब है कि जो ये एवरेज निकल के आई तो ये इनकम मैं पूरी की पूरी कंसिडर कर रहा हूं, कर रहा हूं अपनी कैलकुलेशन पर्पज के लिए। अब ये इस चीज का क्या मोटिव है, अब देखिए एबीसी प्राइवेट लिमिटेड है हमारी इस एग्जांपल में, वो बिजनेस से प्रॉफिट कमा रही है, डिप्रिसिएशन कमा रही है। अब यहाँ पे उस हमने देखा कि वो अदर सोर्सेज से भी इनकम कमा रही है। अदर सोर्सेज मीन्स उसको एफडी पे ब्याज आ गया, एफडी पे ब्याज आ गया, या कोई उसको रेंटल इनकम आ गया, या फिर मतलब कोई और एनी अदर उसको नॉमिनल इनकम आ गया, ठीक है, जो अदर सोर्सेज से इनकम है जो बिजनेस के साथ रिलेटेड नहीं था, राइट, पर वो जो इनकम है उसकी हर साल रिपीट हो रही है, हर साल उसको वो इनकम होती है। दो दो सालों से आपने चेक किया तो वो कंटिन्यूटी है उसकी इनकम में। हाँ एक और कंसेप्ट जो अगर आप उस हिसाब से जैसे सोच रहे हैं कि दस साल के लिए आप लोगों को लोन देना है और उसकी जो इनकम आज आप एडजस्ट कर रहे हैं, वो इनकम आप प्रिज्यूम कर रहे हैं कि आगे भी चलती रहेगी। तो ऑब्वियसली जो आप इनकम पकड़ के चलेंगे, वो इनकम एक कंटिन्यूड इनकम होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वो एक्सेप्शनली इस साल में जनरेट हुई थी। तो नॉर्मली बैंक एंड एनबीएफसी क्या फॉलो करते हैं रूल अगर मान लीजिए आपको उसका सेविंग अकाउंट का या एफडी का इंटरेस्ट इनकम में ऐड करना है, कि उसको इंटरेस्ट आता है जी एफडी पे, या उसको रेंट आता है जी तो वो रेंट कंटिन्यूसली उसके दो तीन आईटीआर में दिखना चाहिए, जो भी आपकी बैंक की पॉलिसी है। दो या तीन आईटीआर्स में आपको रेगुलर दिखना चाहिए तो आपको ये समझ में आए कि ये इनकम की उसकी कंटिन्यूटी है राइट तो पीछे अगर कंटिन्यूटी रही है तो आगे भी कंटिन्यूटी रहेगी तो फिर उसको आप उसको कंसीडर कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे हम जब इनकम किसी की बनाना चाहते हैं अगेन फंडामेंटल क्या है? As close to as reality जाना। तो मैं कहता हूँ कि जो ये मेन बिजनेसेस से उसने इनकम कमाई है, ये तो अच्छी बात है, ये तो सारी हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये इनकम उसकी रहेंगी रहेंगी। पर जो इसकी अदर सोर्सेज से इनकम है एफडी का ब्याज आ गया या कोई मिसलेनियस इनकम उसने कमा ली, ये अदर सोर्सेज की इनकम को मैं इंपॉर्टेंस इतनी नहीं दूँगा। मैं इन पे इतना ट्रस्ट नहीं करूँगा कि ये आगे जाके कंटिन्यू होंगी या नहीं होंगी, या कंटिन्यू रहेंगी या नहीं रहेंगी। तो इन इनकम्स का मैं 50 परसेंट कर दूँगा। इन इनकम्स का मैं 50 परसेंट कर दूँगा, इनकी मैं वेटेज कम कर दूँगा अपनी कैलकुलेशन के लिए। अगर यहाँ पे मेरी फिगर इस, इन दोनों की सालों की एवरेज मान लीजिए दस हजार रुपये आती है, तो मैं दस हजार का दस हजार रुपया उसकी टोटल कमाई में इंक्लूड नहीं करूँगा, मैं उसका आधा कर दूँगा, कंजर्वेटिव हो जाऊँगा। मैं ये बोलूँगा कि यार ये तो अदर सोर्सेज की कमाई है, इनका पता नहीं कंटिन्यू होगी कि नहीं होगी, कोर बिजनेस की कमाई कमाई तो ये है, राइट। तो इनको मैं यहाँ पे हटा दूँगा और इसका फिफ्टी परसेंट लूँगा। कई बैंक पचहत्तर परसेंट भी ले सकते हैं, कई बैंक हंड्रेड परसेंट भी ले सकते हैं, तो हंड्रेड से ऊपर तो ऑब्वियसली नहीं लेंगे, हंड्रेड तक भी ले सकते हैं। कई बैंक मान लीजिए डेप्रिसिएशन का भी फिफ्टी परसेंट कर देते हैं, कई बैंक कहते हैं कि हम जो लेटेस्ट डेप्रिसिएशन है उसका टू बाय थर्ड ले लेंगे, राइट, अपनी कंसिडरेशन के लिए। तो अलग-अलग बैंकों के अलग-अलग रूल्स हो सकते हैं, तो आपको उसके हिसाब से सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा जहां पर भी आप काम कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे आप फॉर्मूला देखेंगे, एवरेज का फॉर्मूला सिंपल सी फोर और डी फोर का एवरेज, राइट, ये फॉर्मूला हमने लगा दिया। यहाँ पे हमने परसेंटेज लिख दिया हंड्रेड परसेंट, और यहाँ पे हमने लिखा एलिजिबल इनकम, जो एवरेज आई है उसके ऊपर हंड्रेड परसेंट को अप्लाई किया, मल्टीप्लीकेशन किया E four into F four, तो हमारी ये एलिजिबल इनकम यहाँ पे आ गई। तो ये किसकी आई है, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड की, राइट। तो अभी पहले कैलकुलेटर को समझ लीजिए, बाकी चीजों पे बाद में आएँगे। देन हम बात करते हैं को एप्लीकेंट की। को एप्लीकेंट वो होता है कि जो सहयोग कर रहा है साथ में इनकम ऐड करने के लिए, राइट, या property ओनर हो सकता है।
तो जो को एप्लीकेंट है वो हमारे केस में मान लीजिए राम कुमार है। अब राम एबीसी प्राइवेट लिमिटेड की इनकम आप कहाँ से उठाएँगे? उसकी बैलेंस शीट से उठाएँगे और उसकी आईटीआर से भी उठा सकते हैं। पर आपको बैलेंस शीट से ही मेन पिक करना पड़ेगा क्योंकि आपको interest on loan conceded and obligation भी एड बैक करना है, जो कि आप आईटीआर में आप नहीं ढूंढ पाएँगे। तो ये आपको बैलेंस शीट से पता लगेगा और आईटीआर के साथ आपका ये कुछ चीजें क्रॉस चेक हो जाएँगी, जैसे profit before tax cross check हो जाएगा कि सेम है कि नहीं है। टैक्स आपको आईटीआर से मिलेगा, डेप्रिसिएशन आईटीआर में भी होगी और बैलेंस शीट में भी होगी, income from other sources ITR में भी होगी, बैलेंस शीट में भी होगी, राइट। और पेमेंट्स टू रिलेटिव्स आपको आईटीआर में नहीं मिलेंगे जी, आपको बैलेंस शीट में ही मिलेंगे, राइट। तो ये कुछ ये चीजें मेजोरिटी आपकी फोकस्ड रहेंगी बैलेंस शीट पे। अब जो राम कुमार है, इंडिविजुअल है, जो डायरेक्टर है for example ABC private limited में, तो ये इसकी इनकम के लिए कोई बैलेंस शीट तो मिलेगी नहीं आपको राम कुमार की, तो इसकी कहाँ से ही उठाएँगे इनकम सारी? इसकी इनकम उठाएँगे हम इसकी आईटीआर से। इसकी आईटीआर जो आएगी हमारी दो सालों की, तीन सालों की, तो उसी आईटीआर से इनकम उठाएँगे। हाँ, अब जब आप ये चीज हम आईटीआर की डिस्कस कर ही रहे हैं, अब मान लीजिए 2022 और 2021 दो सालों की आप इनकम ले रहे हैं। 2022 यानी कि इकतीस तीन बाईस, इकतीस तीन बाईस की उसने आईटीआर फाइल की 30 सितंबर 2022 को, 30 सितंबर 2022 को फाइल कर दी, यानी कि आईटीआर फाइलिंग डेट क्या थी? 30 सितंबर 2022। 2021 की आपने चेक किया कि 2021 यानी कि इकतीस तीन इक्कीस की आईटीआर भी उसने 31 जुलाई 2022 को फाइल की, यानी कि लेट रिटर्न फाइल की। फॉर एग्जांपल आप मान लीजिए कि इतना डिले तक रिटर्न फाइल करना अलाउड था इनकम टैक्स की तरफ से, तो उसने 31 जुलाई 2022 को फाइल की, ये रिटर्न 2022 की उसने दो महीने बाद ही फाइल कर दी, तो दोनों रिटर्न ने within gap of two months file कर दी। तो ये प्रोबेबली चांस है कि इसने ये जो रिटर्नें भरी हैं, माइट भी लोन अप्लाई आपके पास करना हो तो उसी सब, उसी के कारण आपके पास with in the same time, आसपास के टाइम में उसने भरी हो। तो इस वजह से कई बैंकों में ये पॉलिसी भी होती है कि दो आईटीआर्स के बीच जो फाइलिंग का डिफरेंस होना चाहिए वो मिनिमम छह महीने का होना चाहिए। कई बैंकों में ऐसी पॉलिसी होती है, तो सेम आसपास पास पास आईटीआर फाइलिंग ना हुई हो, राइट। तो रामकुमार का हमने ये सेम लिख लिया। तो देखिए अब रामकुमार की आईटीआर खोलेंगे, आईटीआर में क्या खोलेंगे, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम, जो computation of income detailed calculations आती हैं उसकी। तो वहाँ पे उसने अगर कोई बिजनेस फर्म से प्रॉफिट कमाया है तो वहाँ का प्रॉफिट डाल सकते हैं, उसकी डेप्रिसिएशन का बेनिफिट उसको दे सकते हैं एड बैक करके, क्योंकि कैश प्रॉफिट हमें कैलकुलेट करने होते हैं। कोई उसको इंटरेस्ट आया किसी इन्वेस्टमेंट पे तो वो इंटरेस्ट यहाँ पे आ जाएगा, कोई रेमुनरेशन आया, कोई रेंट आया, कोई अदर सोर्सेज की इनकम आई, तो अब फॉर एग्जांपल रेंट पे मैंने 75% का वेट डाल दिया कि मैं इसको 75% ही मानूँगा। कई बैंक 100 भी मान सकते हैं, कई 50 मानते हैं, यहाँ पे मैंने 50 डाल दिया, तो अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग हिसाब हो सकता है। तो यहाँ पे उसका टैक्स लेस कर दिया पार्टी का, राइट। तो ये उसकी इनकम्स आ गई, ये उसकी इनकम्स आ गई, राइट। तो अब अब आपको क्या करना है, अब ये आ गई आपकी टोटल इनकम्स। टोटल इनकम्स ये देखिए फॉर्मूला चेक कीजिए, जी फोर टू जी नाइनटीन। तो यहाँ तक आपकी टोटल इनकम्स आ गई। ऑब्वियसली जो टैक्स अमाउंट है ये माइनस में होगा आपका, ये टैक्स अमाउंट माइनस में होगा, तो यहाँ पे आपकी टोटल इनकम आ गई। कई बैंक टैक्स लेस नहीं भी करते, हम करते हैं, कई बैंक मोस्टली करते हैं, कई नहीं भी करते लेस। तो यहाँ पे आपकी टोटल इनकम आ गई। तो ये टोटल इनकम क्या रिप्रेजेंट करती है? ये टोटल इनकम आपकी रिप्रेजेंट करती है कि आपका जो बोरोवर है वो बोरोवर सालाना कितने पैसे कमा रहा है कैश में, कितने पैसे नेट वो सालाना कमाई कर रहा है, ये आपकी टोटल इनकम रिप्रेजेंट करती है। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक मेन एप्लीकेंट लिया, एक को एप्लीकेंट लिया, तो इस, इसके साथ आप और भी कई ऐड कर सकते हैं। अब राम, अब जैसे मैंने राम कुमार की इनकम को भी जोड़ लिया यहाँ पे, आपको लगता है कि श्याम है कोई बंदा एबीसी प्राइवेट लिमिटेड से लिंक्ड है या राम का भाई है, श्याम की इनकम जोड़ के एलिजिबिलिटी बनानी है, ये इनकम जो दो, दोनों की जो इनकम का टोटल है ये सफिशिएंट नहीं है, तो हमें और इनकम चाहिए, तो आप शाम को को एप्लीकेंट ऐड कर लीजिए और यहाँ पे शाम का डाल दीजिए और ये सारी चीजें शाम की ऐड कर दीजिए। अगर आपको लगता है कि कोई राम और श्याम की कोई पार्टनरशिप फर्म है, Ram and Shyam and company, मान लीजिए राम, राम श्याम एंड कंपनी कोई पार्टनरशिप फर्म है राम और श्याम दोनों भाइयों की, राइट, तो वो पार्टनरशिप फर्म से अच्छी खासी इनकम आ रही है, तो आपको लगता है वो पार्टनरशिप फर्म को अगर ऐड कर लें तो और बेटर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप को एप्लीकेंट पार्टनरशिप फर्म को भी ऐड कर सकते हैं। अगर पार्टनरशिप फर्म को ऐड करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको उसकी कैलकुलेशंस ऐड करनी पड़ेंगी पार्टनरशिप फर्म्स की। इंडिविजुअल करेंगे तो इंडिविजुअल की कुछ इस तरह से करनी पड़ेंगी ऐड। तो आप जितने मर्जी एप्लीकेंट को एप्लीकेंट चाहे, यहाँ पे एप्लीकेंट तो सिंगल ही रहेगा ऑब्वियसली, को एप्लीकेंट आप जितने चाहे वहाँ पे उतने ऐड कर सकते हैं उसकी टोटल इनकम को बढ़ाने के लिए, राइट। यही लैप और एचएल प्रोडक्ट का मजा है, यही बेनिफिट है इस चीज का, क्योंकि जितने मर्जी लोग आप कंबाइन कर ले। वर्किंग कैपिटल में क्या होता है कि जो बोरिंग फर्म होती है आपको उसी बोरिंग फर्म को उसके ही कैश फ्लो के बेस पे फंडिंग करनी पड़ती है। LAP HL business loan auto loan में ऐसा नहीं होता, यहाँ पे आप मल्टीपल लोगों को ऐड करके आप एक कंबाइंड पूल बना सकते हैं, राइट। जैसे समुद्र में कई जगह पे कई नदियों का पानी गिरता हो ना, तो एक समुद्र बन, बन जाता है बड़ा सा। उसी तरीके से लैप एचएल में आप कई लोगों की इनकम को कंबाइन करके एक बड़ा पूल बना सकते हैं और उस पूल में से अपनी लोन की एलिजिबिलिटी निकाल सकते हैं, राइट। तो जितने चाहे आप उसमें ऐड कर लीजिए, वो आपके को एप्लीकेंट बनते जाएँगे। हालाँकि कुछ बैंकों में इस चीज की रिस्ट्रिक्शन भी हो सकती है कि मोर देन चार फोर को एप्लीकेंट नहीं होने चाहिए या मोर देन तीन बंदों की इनकम कंबाइन नहीं होनी चाहिए। अगेन आप उसके जिस पे काम कर रहे हैं आप उसके रूल्स के हिसाब से चलिए। तो आप टोटल इनकम आपने कंबाइन कर ली, तो टोटल इनकम क्या हो गया आपका, टोटल एक पूल हो गया कि कितना उस क्लाइंट कमा रहा है पूरे साल में। अब, अब जब आपने उसको 12 से डिवाइड कर दिया, उस पूल को 12 से डिवाइड कर दिया, तो आपको समझ में आ गया कि एक महीने में कितना कमा रहा है।
अब एक महीने में वो बंदा इतने पैसे कमा रहा है, जो जहाँ पे हम बैठे हैं यहाँ पे। पर मंथ इतनी कमाई हो रही है कैश कमाई क्लाइंट को, नेट बिज़नेस के खर्चे खुर्चे निकालने के बाद, राइट। तो उसके बाद हम देखेंगे कि अगर वो बंदा इतने पैसे कमा रहा है, राइट, अब उसकी एग्जिस्टिंग देनदारियाँ कितनी है। मेरी जो नया लोन मैं दे रहा हूँ वो तो देनदारी उसने देनी ही देनी है, उस वो तो मैं देखूँगा, पर उसके अलावा देखिए मेरी वर्डिंग पे ध्यान दीजिए, जो मैं लोन दे रहा हूँ उस लोन के अलावा उसकी कितनी देनदारी है, तो वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। अब वो देनदारियाँ उसकी ब्याज की भी हो सकती हैं, उसकी ईएमआई प्रिंसिपल प्लस ब्याज की भी हो सकती है, ईएमआई की भी हो सकती है, राइट। तो वो टोटल देनदारियाँ अदर देन माई लोन यहाँ पे आप डालेंगे। अब मैं आपके सामने एक एग्जांपल रखता हूं, आप दो मिनट सोचना। अब मान लीजिए कोई क्लाइंट है, उसका एचडीएफसी बैंक से लोन चल रहा है, लैप लोन, राइट। तो वो आपके पास आया कि मेरा ये एचडीएफसी बैंक का आप लोन टेक ओवर कर लीजिए, राइट। मान लीजिए वो एक करोड़ का लोन था आउटस्टैंडिंग, आपको बोला उसने कि इसको प्लेन टेक ओवर कर लीजिए एक करोड़ रुपए से ही, राइट। उस लोन की ईएमआई थी मान लीजिए पचास हजार रुपए, राइट। तो जब आप सिबिल चेक करेंगे तो आपको उस लोन की ईएमआई नजर आएगी और बैंक स्टेटमेंट में भी नजर आएगी कि पचास हजार रुपए की ईएमआई जा रही है। तो क्या आप उस पचास हजार की ईएमआई को यहां पे लिखेंगे एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस में? खुद सोचिए, वो पचास हजार रुपए वाला लोन तो आप खुद दे रहे हैं, आप खुद वो लोन टेक ओवर करके दे रहे हैं, तो आप उसको एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में थोड़ी डालेंगे, वो तो आपकी प्रपोज्ड ऑब्लिगेशन में आएगी, क्योंकि वो लोन सेपरेटली तो चलेगा नहीं, या तो वो चलेगा या आपका लोन चलेगा, दोनों में से एक ही चीज हो सकती है ना, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है दोनों, राइट। आप एचडीएफसी बैंक का लोन टेक ओवर कर लेंगे, वहां पे बंद हो जाएगा पचास हजार की ईएमआई और आपकी पचास हजार की ईएमआई शुरू हो जाएगी फॉर एग्जाम्पल। तो अल्टीमेटली क्लाइंट की ईएमआई कितनी रही, पचास हजार की रही ना जो आप दे रहे हैं, राइट। तो वो एचडीएफसी बैंक का जो लोन आपने टेक ओवर ही करना है, या अगर आप कोई लोन टॉप अप मार रहे हैं तो उस लोन की ऑब्लिगेशन थोड़ी आएगी यहाँ पे एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में, उसकी तो ऑब्लिगेशन आपकी न्यू प्रपोज्ड लोन की ऑब्लिगेशन के साथ यहाँ पे आएगी, राइट। तो हमने देखा कि पूरे महीने में वो बंदा इतने कमा रहा है, एग्जिस्टिंग उस वो इसकी देनदारियां इतनी है, जो मैं नया लोन दे रहा हूं उसकी देनदारी इतनी है, राइट। तो उसके बाद मैं कहूंगा कि उसका फॉयर कितना है। फॉयर मतलब fixed obligation to income ratio, कि उसकी टोटल फिक्स्ड ऑब्लिगेशंस उसकी इनकम का कितने परसेंट है। सिंपल मीनिंग, फॉयर का मीनिंग क्या, उसकी टोटल ऑब्लिगेशंस उसके इनकम का कितने परसेंट है। अब ये जो ऑब्लिगेशंस है ये मंथली ऑब्लिगेशंस लिखी है हमने दोनों, राइट। तो मैं कहता हूं कि ये दोनों, यानी कि ये दोनों G twenty three plus G twenty four, G twenty three plus G twenty four इसकी टोटल देनदारियाँ हैं पर मंथ, राइट। अगर आपने सीसी लिमिट का ब्याज लिया, मान लीजिए सीसी लिमिट साठ लाख रुपए की है, तो साठ लाख के ऊपर मान लीजिए एवरेज ब्याज दस परसेंट है, तो साठ लाख का दस परसेंट कितना बनता है, छह लाख रुपए। तो छह लाख रुपए तो सालाना ब्याज है, पूरे साल का ब्याज है, तो मंथली ब्याज कितना बना, छह लाख डिवाइड बाय बारह, पचास हजार रुपए। तो यहाँ पे एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में आपका कितना अमाउंट आएगा, पचास हजार रुपए, राइट। तो ये दो, ये दोनों उसकी टोटल देनदारियाँ हैं पर मंथ, ये उसकी कमाई है पर मंथ। तो हम बस रेशो सिंपल फॉयर क्या होता है, सिंपल रेशो कि G twenty three plus G twenty four divide by G twenty two की टोटल देनदारियाँ इतनी डिवाइड बाय टोटल इनकम इतनी, कितने परसेंट बनता है। अगर मान लीजिए मेरी टोटल देनदारियाँ हैं ये दोनों मिला के दस हजार रुपये महीना, मेरी टोटल इनकम है यहाँ पे नौ हजार रुपये महीना, तो दस हजार डिवाइड बाय नौ हजार करूँगा तो मेरा तो फॉयर सौ से भी ऊपर चला जाएगा, हंड्रेड परसेंट से ऊपर रेशो आ जाएगी ना। तो दैट मीन्स मेरी एग्जिस्टिंग देनदारियाँ ही ज्यादा है मेरी एग्जिस्टिंग कमाई से, तो मेरी कोई एलिजिबिलिटी बनेगी नहीं ऑब्वियसली। तो फॉयर मेरे को यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करना पड़ता है हंड्रेड परसेंट और लोअर पे, राइट। अगर यहाँ पे फॉयर आपका हंड्रेड परसेंट आता है तो मतलब क्या हुआ कि आपने देने भी दस हजार रुपए हैं और कमाते भी दस हजार रुपए हैं, तो ये आपका कितना आ जाएगा, दस हजार डिवाइड बाय दस हजार यानी कि सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट। तो ये जितना कम होगा, अगर ये सिक्सटी परसेंट आया तो सिक्सटी परसेंट का क्या मतलब हुआ कि आपने कितने देने हैं टोटल छह हजार रुपए, कमाते कितना है दस हजार रुपए, तो मतलब साठ परसेंट आपकी fixed obligation to income ratio, जितनी कम होगी उतना बेटर है, राइट। तो बैंक्स जो मैं नॉर्मली नोटिस कर रहा हूँ कि सौ परसेंट फॉयर तक चले जाते हैं, सौ परसेंट फॉयर यानी कि दस हजार कमा रहे हैं और दस हजार ही देनदारियाँ हैं, तो बैंक इस चीज पे ओके। हालाँकि मैं पर्सनली इस चीज को रिकमेंड नहीं करता, ना ही मैं इस चीज को अच्छा समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि हमें जो फॉयर है वो पचास साठ परसेंट, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के करीब रखना चाहिए, right. Sixty seventy percent, seventy percent FOIR का क्या मतलब हो गया कि आपने सात हजार रुपये देने हैं और दस हजार रुपये आप कमा रहे हैं। क्यों सेवेंटी परसेंट रखना चाहिए? क्योंकि फ्यूचर की कॉन्टिजेंसीज भी तो हैं। कल को फ्यूचर में सेल डिप हो गई, बिजनेस डिप हो गया, कुछ उलट फेर हो गया, कोई और लोन आ गए, कुछ और मिस हैपनिंग्स हो गई, तो क्लाइंट कैसे मैनेज करेगा? अगर हम उसको पहले ही चोक कर लेंगे, दस हजार की कमाई पे दस हजार रुपए का लोन देने के लिए चोक कर लेंगे, तो वो कल को फ्यूचर की कॉन्टिजेंसीज को हैंडल कैसे करेगा? बैंक्स सौ परसेंट फॉयर पे कर रहे हैं, बट मैं इस चीज को अच्छा नहीं समझता। मैं यही समझता हूँ कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट फॉयर हमारा नॉर्मली रहना चाहिए। तो ये फॉयर आ गया। यहाँ पे आपने डाल दिया कि आपका लोन अमाउंट कितना है, कितना लोन आप दे रहे हैं और आपकी property की वैल्यू कितनी है, राइट। तो लोन कितना दे रहे हैं और property की वैल्यू कितनी है, ये आपकी कितनी आ जाएगी LTV. LTV is simple G twenty six divide by G twenty seven, loan divide by property value, loan to value ratio. तो ये बताएगा कि property का कितना परसेंट आप लोन दे रहे हैं। एलटीवी क्या बताएगी, property का कितने परसेंट लोन है आपका, राइट। तो अब जो फॉयर आपका निकल के आया, जो एलटीवी निकल के आई, तो फॉयर प्लस एलटीवी का कॉम्बिनेशन देखा जाएगा। अब मान लीजिए आपका फॉयर आया हंड्रेड परसेंट, जो एलटीवी आपकी आई वो आई पचास परसेंट, तो 100 प्लस 50 150 परसेंट हो जाएगा फॉयर प्लस एलटीवी, राइट। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि बैंक्स फॉयर को नॉर्मली 100 परसेंट तक रिस्ट्रिक्ट करते हैं, कई 60 70 तक रखते हैं, तो कई 40 50 तक ही रखते हैं। तो अगर फॉयर आपका 100 परसेंट है, आपकी एलटीवी हर एक बैंक की property के हिसाब से एलटीवी अलग अलग होती है, वो मैं ऑलरेडी आपको पहली चार वीडियोस में क्लियर कर चुका हूं। तो एलटीवी अलग अलग होती है, तो जो कई नॉर्मली एलटीवी साठ रेजिडेंशियल और कमर्शियल property ों पे साठ परसेंट एलटीवी होती है या फिफ्टी फाइव परसेंट होती है, इंडस्ट्रियल property ों पे पचास परसेंट से ज्यादा एलटीवी अलाउड नहीं होती। तो बैंकों ने क्या अब नॉर्म बनाया हुआ है, पहले नहीं होता था ये, अभी कुछ सालों में शुरू हुआ है। अब बैंक फॉयर प्लस एलटीवी का कॉम्बिनेशन देखने लग गए हैं। पहले इंडिविजुअल इंडिविजुअल देखते थे कि फॉयर इतना रखना है, एलटीवी इतनी रखनी है, बस उसके हिसाब से देखते थे। अब क्या देखते हैं कि फॉयर प्लस एलटीवी का कॉम्बिनेशन कितना है, बस उसमें फॉयर हंड्रेड परसेंट से ऊपर नहीं होना चाहिए। तो फॉयर प्लस एलटीवी बैंक्स एक सौ साठ परसेंट तक नॉर्मली एक सौ पचास, एक सौ चालीस से एक सौ साठ परसेंट की रेंज में अलाउ करते हैं, राइट। दोनों का कॉम्बिनेशन एक सौ चालीस से एक सौ साठ की रेशो में अलाउ करते हैं, subject to their individual limits as well. अब इसका क्या मतलब है, अब मान लीजिए आपका फॉयर आ गया पचास परसेंट, पचास परसेंट आ गया फॉयर। अब आप बोलेंगे कि बैंक डेढ़ सौ परसेंट फॉयर प्लस एलटीवी अलाउ करता है, तो क्या एलटीवी हंड्रेड परसेंट दे दूं? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि लैप प्रोडक्ट में एलटीवी हमेशा सिक्सटी परसेंट तक ही रखते हैं, सिक्सटी या सिक्स, अगर डेविएशन लेंगे तो सिक्सटी फाइव तक चले जाएंगे। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन अलाउ नहीं होगा। इसको मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट तक आप स्ट्रेच कर सकते हैं, लेके जा सकते हैं, बट जो एलटीवी है आपकी, एलटीवी आपकी विद इन द नॉर्म्स ही होनी चाहिए, सिक्सटी फाइव या सेवेंटी इस हिसाब से। हाँ, अगर आप फॉयर को हंड्रेड तक स्ट्रेच कर रहे हैं और एलटीवी भी आप सिक्सटी परसेंट दे रहे हैं, तो आप एक सौ साठ परसेंट मतलब दोनों को बहुत हायर एंड पे लेके जा रहे हैं, राइट। तो मतलब फॉयर प्लस एलटीवी के कॉम्बिनेशन को भी रिस्पेक्ट देनी है, प्लस इन दोनों की इंडिविजुअलिटी को भी रिस्पेक्ट देनी है। तो इस हिसाब से चलना है हमने डिसीजन मेकिंग के time. I hope I am clear about this. Now मैं इसमें आपको एक एडिशनल शीट दिखा देता हूं, जो हमने नए लोन की ऑब्लिगेशन कैलकुलेट करनी है, प्रपोज्ड ईएमआई, उसका फॉर्मूला ये देखिए सिंपल है। आप टेन्योर लिखिए सबसे पहले मंथ्स में, सिंपल। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आपने देना है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट डालिए, नौ, मैंने नौ परसेंट लिखा इसलिए क्योंकि आजकल नौ परसेंट ही चल रहा है। ईएमआई फैक्टर डालिए यहाँ पे, ईएमआई फैक्टर का सिंपल फॉर्मूला है, पीएमटी का, पीएमटी पेरेंथेसिस स्टार्ट हो गई और J five, J five is your R O I, उसको मैंने डिवाइड किया ट्वेल्व के साथ, क्योंकि वो आर ओ आई जो है वो आपकी एनुअल है, तो उसको मैंने डिवाइड बाय ट्वेल्व करके मंथली में कन्वर्ट कर लिया, right. Then comma J four आपका टोटल टेन्योर आ गया, और माइनस मैंने दस लाख रुपए किया। ये दस लाख इसलिए किया कि मैंने जो ईएमआई निकाली है वो दस लाख रुपए के लोन पे निकाली है, दस लाख यानी वन मिलियन। तो दस लाख रुपए के लोन, दस लाख रुपए का अगर आप लोन दस साल के लिए लो नौ परसेंट ब्याज पे, तो आपकी ईएमआई बारह हजार छह सौ अठासठ रुपए बनेगी। ये ईएमआई फैक्टर होता है। अब आप देख लीजिए कि आप कितना लोन दे रहे हैं। तो अगर आप दस लाख का दे रहे हैं तो अगर आप तो यहाँ पे अगर आप टेन मिलियन दस लाख का डालेंगे तो ये दस लाख यानी कि मिलियन में हो गया ना तो यहाँ पे अगर मैंने दस मिलियन देना डाला तो मतलब ये एक करोड़ रुपए हो गया। तो रुपी ये टेन मिलियन है राइट क्योंकि यहाँ पे मैंने दस लाख को किया। अगर यहाँ पे मैं मैं एक ज़ीरो हटा दूँ तो रुपीज इन लैक्स कर लूँ तो ये फिर इसको दस को दस लाख रुपए काउंट करेगा, ये रुपीज इन लैक्स काउंट करेगा। तो मैंने इसको मिलियन में कंसिडर किया हुआ है राइट तो ये दस मिलियन है नीचे तो दस मिलियन यानी एक करोड़ रुपए। तो एक करोड़ रुपए के लोन के ऊपर आपकी ईएमआई कितनी बनेगी? एक लाख छब्बीस हज़ार छह सौ छिहत्तर रुपए प्रपोज्ड जो आपका नया लोन है। तो यही आपकी यहाँ पे कॉपी हो जाएगी, फॉर्मूला लगा हुआ है, एक लाख छब्बीस हज़ार छह सौ छिहत्तर रुपए राइट तो ये सिंपल आपको चीज फॉलो करनी है, ये ईएमआई आ जाएगी। उसके बाद जो आपके एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस हैं, इसको आपको एक वर्किंग में बनाना है। मैंने आपको कॉन्सेप्ट ऑफ ऑब्लिगेशंस ऑलरेडी सिखाया है डिटेल्ड में, और कॉन्सेप्ट ऑफ इनकम भी डिटेल में सिखाया हुआ है। ऑब्लिगेशंस जिस जिस एप्लीकेंट को एप्लीकेंट को आपने ऐड किया है, उस उसकी आप ऑब्लिगेशंस यहाँ पे लिख लीजिए, वहाँ पे ऐड कर दीजिए, और यहाँ पे जो आपका ऑब्लिगेशंस का टोटल बन के आएगा उसको आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, यहाँ पे ले जाइए, यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएंगी, तो उसके साथ आपकी बाकी rest of the calculations set हो जाएंगी। तो ये देखिए सिंपल कैलकुलेटर है, बिल्कुल सिंपल। मेजोरिटी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में इसी फंडामेंटल, इसी कॉन्सेप्ट के साथ फॉलो किया जाता है इसको, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, राइट। तो अभी हम एक सैंपल बैलेंस शीट के थ्रू हम इसमें कुछ फिगर्स डाल के देखते हैं कि हमें किस तरह से समझ आ रही है चीज़। देखिए मैं ले लेता हूँ एग्जाम्पल, चलिए इस बैलेंस शीट की एग्जाम्पल लेते हैं। एक सेकेंड, वन सेकेंड वेट कीजिए, थोड़ा सा खुलने में टाइम लग रहा है, राइट। अब देखिए आईटीआर नहीं है मेरे पास आपको दिखाने के लिए, तो मैं जस्ट इसी वजह से सिर्फ इसी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की हेल्प लूँगा। अब देखिए, अब मेरे पास ये 2022 और 2021 दोनों की पोजीशन है। अब मेरे पास यहाँ पे प्रॉफिट भी है और टैक्सेशन, टैक्सेशन यहाँ पे दिया हुआ है, बट टैक्सेशन हमें कहाँ से उठाना चाहिए? आईटीआर से उठाना चाहिए। हालांकि मेरे पास अभी आईटीआर नहीं है तो मैं टैक्सेशन यहीं से उठा लूंगा, राइट। तो ये मेरे को डेफर्ड टैक्स मैट वगैरह यहाँ पे माइनस नहीं करना होता, मेरे को एक्चुअल टैक्स ही देखना होता है, तो एक्चुअल टैक्स के हिसाब से ही काम चलेगा। तो सबसे पहले देखिए कि इसका जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट है दो करोड़ चौबीस करोड़ दो लाख रुपए और अठारह करोड़ तीन लाख रुपए। तो चौबीस करोड़ दो लाख रुपए कितना हो गया आपका? दो सौ चालीस। ये अगर मैं मिलियंस में डालूं, क्योंकि मेरा ईएमआई फैक्टर मिलियन मिलियंस में है ना यहाँ पे, तो चलो मैं अगर यहाँ पे मिलियंस में डालूं तो यहाँ पे ये दो सौ चालीस पॉइंट टू फाइव मिलियन हो गया, दो सौ चालीस पॉइंट टू फाइव मिलियन।
राइट। देन उसके बाद जो प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट था वो था एक सौ one eighty point three three million, one eighty point three three million यहाँ पे डाल दिया। अब देखिए दोनों की एवरेज हो गई और उस एवरेज का हमने हंड्रेड परसेंट एलिजिबल इनकम में कंसीडर कर लिया यहाँ पे। क्लियर है ये पॉइंट। देन उसके बाद हम आते हैं डेप्रिसिएशन पे। डेप्रिसिएशन पे आए तो हमने देखा डेप्रिसिएशन यहाँ पे डली हुई है, ये है three crore fifty nine lakh rupees की और three crore twenty seven lakh rupees की। तो अगर मिलियंस में डालेंगे तो कितना बनेगा, thirty five point nine nine million, thirty five point nine nine million, और यहाँ पे बनेगा हमारा thirty two point seven nine million, thirty two point seven nine million. इस हिसाब से हमारी डेप्रिसिएशन आ गई। अब यहाँ पे हम देखेंगे interest on loans considered in obligations. अब जिन लोन्स की वो की हमने ऑब्लिगेशंस नीचे कंसीडर की हैं, तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट ऑफ इनकम और ऑब्लिगेशन से समझाया हुआ था ना कि न्यूमरेटर डिनोमिनेटर हमारा बैलेंस बराबर होना चाहिए। तो जिन लोन्स को हमने ऑब्लिगेशंस में लिया है उन लोन्स का यहाँ पे इंटरेस्ट हम एड बैक करेंगे। जिन लोन्स की हमने ऑब्लिगेशन ही नहीं ली उनका इंटरेस्ट यहाँ पे एड बैक करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे एड बैक करने का क्या मतलब है? अब प्रॉफिट में पहले तो आप ये समझिए कि हमने डेप्रिसिएशन को क्यों एड बैक किया। Depreciation is a non cash expenditure, इसमें कोई कैश आउटफ्लो नहीं होता हमारा। तो हम ये बताना चाहते हैं कि जो ये प्रॉफिट नेट में कमाए गए हैं आफ्टर माइनसिंग डेप्रिसिएशन, तो एक्चुअल में अगर डेप्रिसिएशन माइनस ना की होती तो ये क्लाइंट का कैश में इतना प्रॉफिट होता 244.68, क्योंकि एक्चुअल में 34.39 पे उसने कुछ कैश खर्चा नहीं किया, ये तो सिर्फ एक बुकिश एंट्री है, राइट। तो interest on loan considered in obligations. अब interest on loan considered in obligations को हम यहाँ पे एड बैक करते हैं। क्यों एड बैक करते हैं? क्योंकि उनको ये हमने यहाँ पे ऑब्लिगेशंस में कंसीडर कर ही लिया। यहाँ पे ऑब्लिगेशंस में देखिए, अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इसकी फाइनेंस कॉस्ट पे आते हैं सबसे पहले, तो यह है 16.52 मिलियन। मैं एक बार सारी ही लिख रहा हूँ यहाँ पे, 16.52 मिलियन, और यहाँ पे है 13.88 मिलियन, 13.88 मिलियन। तो ये 15 मिलियन मैंने यहाँ पे नेट एवरेज एड बैक कर दिया, ठीक है। तो ये टोटल तीनों मिला के आपकी फिगर बन गई 259.88, राइट। तो ये खाली क्या है, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट का अमाउंट है, यहाँ पे प्रिंसिपल नहीं है, ये बात का ध्यान रखना आप, खाली इंटरेस्ट है। तो जब आप यहाँ पे ऑब्लिगेशंस को फाइनल करते हैं, तो जब आप यहाँ पे ईएमआई डालते हैं, मान लीजिए किसी लोन की आपने 5 लाख रुपए की ईएमआई डाली, जब आप ईएमआई डालते हैं तो क्या इस ईएमआई में ब्याज भी इंक्लूडेड होता है? बिल्कुल ब्याज इंक्लूडेड होता है और प्रिंसिपल भी इंक्लूडेड होता है, राइट। तो ब्याज भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये आपकी 5 लाख की ईएमआई आपकी इस एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में चली जाएगी, एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में चली जाएगी, राइट। तो एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन में आपका ब्याज भी आ गया, राइट। तो जब आप फॉयर कैलकुलेट करेंगे तो दिस प्लस दिस, आप इसमें ब्याज एड बैक, ब्याज आपने इसमें माइनस कर लिया ना, नेगेटिव में ले लिया ना कि ब्याज देना है इसको, और उसमें अगर ये कमाई आप लेंगे, जो कमाई आप लेंगे यहाँ पे, अगर आप इस कमाई में से ब्याज भी माइनस करके चलेंगे, यहाँ पे अगर आप उसको ब्याज को ना लें 15.2 के, तो मतलब आप क्या कह रहे हैं कि आपकी कमाई में ब्याज ऑलरेडी माइनस किया हुआ है, राइट। आपने जो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स उठाया, इस प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ब्याज माइनस किया हुआ है। अब यहाँ पे, यहाँ पे देखिए जो दो करोड़ चालीस लाख है, इसमें से ये एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए का या सोलह करोड़ फिफ्टी टू लाख रुपीस का जो ब्याज है वो माइनस किया हुआ है। तो मतलब जो ये प्रॉफिट बचे हुए हैं ये ब्याज की देनदारी के बाद है। तो फिर या तो आप क्या कीजिए कि यहाँ पे आप ब्याज की ऑब्लिगेशन मत लीजिए। क्यों मत लीजिए? क्योंकि जो आप टोटल इनकम यहाँ पे कंप्यूट करेंगे इसमें ब्याज की देनदारी आप ऑलरेडी माइनस कर चुके होंगे। तो फिर यहाँ पे जीरो जीरो ले लीजिए। फिर आप अगर ये इनकम लेते हैं तो आप ये मानेंगे कि आपकी ब्याज की देनदारी तो इसमें माइनस हो ही चुकी है। अगर देनदारी माइनस हो गई है तो वो टोटल इनकम में से भी माइनस हो गई है। तो अगर टोटल इनकम ऑलरेडी ब्याज की देनदारी माइनस करने के बाद आ रही है आपके पास, तो आप जो ऑब्लिगेशन उठाएँगे यहाँ पे, तो इसमें भी आप ब्याज को दोबारा कंसिडर क्यों करेंगे? न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर ब्याज दोबारा बराबर होने चाहिए ना। या तो न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में भी आप ब्याज काउंट करके चलें और डिनोमिनेटर में भी ब्याज को ऐ-, ऐसे काउंट करके चलें कि ब्याज उसने अभी देना है, राइट। तो दोनों चीजें आपकी बराबर चलेंगी। आई होप मैंने इस चीज को क्लियर किया। नहीं क्लियर हुआ आपको तो कमेंट बॉक्स में डालिए। एक और चीज, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप कुछ और एग्जांपल्स आप समझना चाहते हैं तो आप मेरे को वन टू वन ईमेल कर सकते हैं, कुछ डाटा। तो हो, आई होप सो कि मैं नेक्स्ट एक वीडियो और प्रैक्टिस सेशन बनाना चाहूंगा इसके ऊपर, तो मैं उनके ऊपर शायद प्रैक्टिस सेशन बना दूं, पर आपको मेरे को कंप्लीट डिटेल देनी पड़ेगी, आईटीआर, बैलेंस शीट्स एंड उसकी ऑब्लिगेशंस की डिटेल, सो दैट कि मैं एक प्रॉपर वीडियो बना पाऊँ। तो आप उसको Ankush Jain two nine one at the rate Gmail dot com पे सेंड कर सकते हैं। Ankush A N K U S H J A I N two nine one at the rate Gmail dot com पे भेज सकते हैं, तो मैं उनको कंसीडर कर सकता हूँ। कुछ देख लूंगा कि उनमें से किसको देख के मैं कोई एलिजिबिलिटी कैसे बनानी है। तो पर ये चीज़ ध्यान रखिए कि आप इस चीज़ में कभी भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का पर्सनल डाटा यूज मत कीजिए, ऑफिशियल डाटा ऑफिशियली रहने दें, राइट। तो इंटरेस्ट ऑन डेट ऑब्लिगेशन मैं यहाँ पे ऐड करके चलूंगा क्योंकि उसको मैं नीचे ऑलरेडी माइनस करूंगा 13.88, तो टोटल इनकम मैं उसको ऐड कर दूंगा। अब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस, अब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज मेरे पास यहाँ पे रिप्रेजेंट करने को है नहीं, तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज मैं लिख रहा हूँ zero zero. Payment to relatives excluding co applicant. अब पेमेंट टू रिलेटिव्स के लिए हमें कुछ एनेक्जर्स को देखना पड़ेगा। हम नीचे आते हैं, हमने यहाँ पे देखा एनेक्जर्स में अब देखिए डायरेक्टर को उसने पचासी लाख पचास हजार रुपये पे किया, डायरेक्टर को पचासी लाख पचास हजार रुपये पे किया। अब जो ये पचासी लाख पचास हजार रुपये पे किया इसने, यानी कि 8.55 मिलियन और 4.4 मिलियन, 8.55 मिलियन और 4.4 मिलियन। अब मान लीजिए कि इस कंपनी का जो डायरेक्टर है वो राम सिंह ही है। एक बात को ध्यान रखना, कंपनी का डायरेक्टर कौन है, मान लीजिए राम सिंह, और ये इसने पचासी लाख पचास हजार का रेमुनरेशन राम सिंह को पे किया इस कंपनी ने, राइट। तो अब जब राम सिंह की आप आई, राम सिंह की आप आईटीआर खोलेंगे तो राम सिंह की आईटीआर में आपको पता क्या इनकम दिखेगी, income from salary from ABC private limited पचासी लाख पचास हजार रुपये। 2021 की खोलेंगे, income from salary of ABC private limited चालीस, चार लाख चालीस हजार रुपये या 44 लाख रुपीस। इस तरह से आपको नजर आएगी। अब आप मेरे को एक चीज बताइए कि अगर आपने यहाँ पे पेमेंट टू रिलेटिव को ऐड कर लिया, पेमेंट टू रिलेटिव को ऐड कर लिया, अब पेमेंट टू रिलेटिव को ऐड क्यों करते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि अपने ही भाई बंधुओं को पैसे तो हम सिर्फ टैक्स का बेनिफिट बनाने के लिए, ताकि खर्चा डाल के टैक्स हमें कम देना पड़े गवर्नमेंट को, इसलिए देते हैं। होती तो वो हमारी कमाई है, वो सिर्फ एंट्री घुमाते हैं, तो इस वजह से उनको ऐड बैक करके उसका बेनिफिट देते हैं, राइट। तो अगर यहाँ पे मैंने उसको ऐड बैक कर लिया तो मतलब मैंने टोटल इनकम में ऐड कर लिया, टोटल इनकम में ऐड कर लिया। तो जब मैं राम कुमार की इनकम को कंप्यूट करूंगा तो क्या मैं पचासी लाख पचास हजार पे रेमुनरेशन यहां पे दोबारा डालूंगा? आप खुद बताइए। मैंने ऊपर भी उसको ऐड करके बेनिफिट दे दिया, ऊपर भी ऐड करके बेनिफिट दे दिया, और मैंने नीचे उसको दोबारा भी ऐड कर लिया, तो ये डबल अकाउंट नहीं हो जाएगा? एक ही कमाई दो बार अकाउंट नहीं हो जाएगी? तो इसको मैं एक्सक्लूड कर दूंगा, या तो यहां से एक्सक्लूड कर दूं या फिर यहां से एक्सक्लूड कर दूं, दोनों में से एक काम करना पड़ेगा। आप समझ रहे हैं इस चीज को? तो मैं एक बार, मैंने यहां पे फॉर्मूला क्या बनाया कि payment to relative excluding co applicant, कि जिन को एप्लीकेंट को मैं ले ही रहा हूं अपने लोन में, उनके अलावा बाकियों को जो पेमेंट की है वो यहां पे डालेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो को एप्लीकेंट है इनकी तो मैं यहां पे डाल ही दूंगा, डाल देता हूं यहां पे, देखिए आपके सामने डाल देता हूं, डाल ही दी यहां पे इनकी। तो इनके अलावा कोई है तो उनको यहां पे डाल देंगे, राइट। उसके बाद हमने देखना है कि टैक्स कितना है। अब यहाँ पे देखिए, अब, अब मेरे पास इसके नीचे इसके एनेक्जर्स नहीं है, और अब आप देखिए, आप एक बार खर्चों को चेक कर लीजिए। Director remuneration, wages, salary, gratuity, सारे नॉर्मल खर्चे हैं बिजनेस के। Consumable, cancer cess, labour cess, machinery rent, amenities, सारे नॉर्मल खर्चे हैं बिजनेस के। ये भी मटीरियल नॉर्मल खर्चा है बिजनेस का। अब देखिए यहाँ पे, अब जो ऊपर उसकी सेल्स थी क्लाइंट की, ये वाली सेल्स।
ये वाली सेल्स अब इस सेल में अदर इनकम एक करोड़ तिरानवे लाख रुपए की जुड़ी हुई है। अब एक करोड़ तिरानवे लाख की जो अदर इनकम जुड़ी हुई है, वो ऑब्वियसली आपके प्रॉफिट में भी जुड़ी हुई है। तो हमने यहाँ पे प्रॉफिट कितने उठाए हैं? पूरे के पूरे। तो मैंने पूरी की पूरी अदर इनकम यहाँ पे उठा रखी है एक बार। अब हम अदर इनकम का अनेक्जर खोलते हैं। मैंने अदर इनकम का अनेक्जर खोला और मैंने पाया कि अदर इनकम में वो कमाता क्या क्या है। रिबेट एंड डिस्काउंट कमा रहा है। रिबेट एंड डिस्काउंट तो ठीक है, हमारे बिज़नेस में हो ही जाते हैं, नॉर्मल ऑपरेशनल है। उसने इंटरेस्ट इनकम कमाई हुई है 13.65 मिलियन की और 12.76 मिलियन की। ये चौंतीस सौ चार रुपए की फिगर ही है, करोड़ों रुपए की हम बातें कर रहे हैं, सौ दो सौ करोड़ की। तो चौंतीस सौ चार रुपए को मैं छोड़ देता हूँ। ये भी इनकम इसकी बेकार इनकम है, इंश्योरेंस क्लेम रिसीव्ड, इसको कंसीडर ही नहीं करना चाहिए। आइडली चौंतीस सौ चार रुपए यहाँ से मेरे को माइनस करने चाहिए, उसको कहीं कंसीडर ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि मैं क्या क्या कॉन्सेप्ट के साथ चल रहा हूँ कि मेरे को लॉन्ग टर्म के लिए पैसा देना है, दस पंद्रह साल के लिए, और मेरे को income as real as possible उसकी चाहिए। तो ये जो तेरह पॉइंट छप्पन की सिक्सटी सिक्स की इनकम है, ये इसकी बिजनेस की नॉर्मल इनकम तो है नहीं, राइट। तो मैं इसको यहाँ से माइनस करके चलूंगा, क्योंकि ये इनकम इसमें इंक्लूडेड है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। तो थर्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स ले लेता हूं मैं इसको, minus thirteen point six six, right, minus कर दिया। और यहां पे भी मैंने ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन माइनस कर दिया, ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन माइनस कर दिया, राइट। अब क्योंकि ये इनकम्स कंटिन्यूसली दो सालों में रिपोर्ट हो रही हैं, तो मैं इनको अदर सोर्सेज की इनकम में ले गया, थर्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स और ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन अदर सोर्सेज की इनकम में मैं इन दोनों को डाल देता हूं। और इससे क्या होगा कि इन दोनों को फिफ्टी परसेंट का बेनिफिट देंगे, हालांकि जो पहले हम कितना दे रहे थे हंड्रेड परसेंट का, तो इनकी तवज्जो हम कम देंगे, इंपॉर्टेंस इनको कम देंगे, राइट। तो यहाँ पे इनको ट्रीट कर लिया। देन हम इसमें अब हमारा टैक्सेशन लेस करना रह गया, तो टैक्स हम अभी आईटीआर नहीं है हमारे पास, तो सिंपल यहाँ से उठा लेते हैं। तो टैक्स हम कितना उठाते हैं, sixty point zero nine, sixty point zero nine, then forty four point six eight, forty four point six eight. तो यहाँ पे हमने इसका टैक्स उठा के यहाँ पे माइनस कर दिया। अब यहाँ पे मैं परज्यूम कर रहा हूँ कि ये क्लाइंट आपके पास बीस करोड़ का लोन डिमांड कर रहा है, बीस करोड़ यानी कि टू हंड्रेड मिलियन, तो बीस करोड़ का लोन डिमांड कर रहा है वन एट्टी मंथ्स के लिए नौ परसेंट ब्याज पे। तो यहाँ पे टू हंड्रेड मिलियन डाल देते हैं और उसकी ईएमआई बनेगी बीस लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ चौंतीस रुपये, बीस लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ चौंतीस रुपये की उसकी ईएमआई बनेगी क्लाइंट की। और कितने का लोन अमाउंट मांग रहा है वो, टू हंड्रेड मिलियन का। और उसकी property वैल्यू, उस लोन की property वैल्यू मान लीजिए वो हमें पैंतीस करोड़ की property दे रहा है, तो हमने पैंतीस करोड़ की इंडस्ट्रियल property दे रहा है, तो हमने थ्री फिफ्टी मिलियंस में फिगर डाल रहे हैं, तो थ्री फिफ्टी मिलियन की इंडस्ट्रियल property आ गई। तो एलटीवी मतलब हम फिफ्टी सेवन परसेंट एलटीवी हमारी बन रही है इस केस में। तो ये आपकी चेंज हो जाती है। अब देखिए यहाँ पे आप अलग-अलग चीज़ों पे घूम सकते हैं। अब देखिए मेरी बीस लाख अट्ठाईस हज़ार की बनती है ईएमआई, जितनी ईएमआई ज़्यादा होगी उतना मेरा फॉयर ज़्यादा होगा, राइट। तो यहाँ पे मैं अलग-अलग चीज़ों पे घूम सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे वन ट्वेंटी मंथ्स करके देख लिया, तो ईएमआई मेरी पच्चीस लाख तैंतीस हज़ार हो गई, और नहीं जी पच्चीस लाख तैंतीस हज़ार से फॉयर ज़्यादा हो गया, नहीं नहीं टेन्योर को एडजस्ट करो। तो यहाँ पे टेन्योर को घुमा के देख लिया कि चलो वन एटी मंथ्स कर देते हैं, मैक्सिमम वन एटी मंथ्स कर सकते हैं। अब अच्छा चलो ईएमआई का और देखना है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट का करके देख लेते हैं बेनिफिट कि सा-, अब बीस लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ चौंतीस की बन रही है नौ परसेंट ब्याज पे, अगर साढ़े आठ करेंगे तो कितनी बनेगी, उन्नीस लाख उनहत्तर हज़ार। हाँ उन्नीस लाख उनहत्तर हज़ार से क्या पता मेरा फॉयर कंट्रोल में आ जाए। तो बैंक्स ऐसे काम करते हैं देखिए, तो बैंक से यहाँ पे अगर साढ़े आठ का परसेंट आप हवा में नहीं डाल सकते रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो एक्चुअल आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है वो आप सेल्स टीम से कंफर्म करके यहाँ पे डालेंगे। तो मैं for a safer side nine percent डाल रहा हूँ। ये एग्जाम्पल मैं क्यों दे रहा था, जस्ट आपको समझाने के लिए दे रहा था कि देखिए इस तरह से भी चीज़ें वहां पे प्रैक्टिकली की जाती हैं, घुमा के देखी जाती हैं रेशियोज को सेट करने के लिए। अब देखिए अब हमने इसकी कैलकुलेशन एबीसी प्राइवेट लिमिटेड की कर दी। अब एबीसी प्राइवेट लिमिटेड की आपको बैलेंस शीट में जो कुछ भी नजर आया वो सब कुछ आपको आईटीआर में भी नजर आएगा। क्या नहीं आईटीआर में नजर आएगा आपको, एक तो इंटरेस्ट ऑन ऑब्लिगेशंस नजर नहीं आएगा, एक आपको पेमेंट टू रिलेटिव नजर नहीं आएगी। ये पेमेंट टू रिलेटिव आपको जो मैंने कंपनी के केस में आपको यहां से दिखा दी एनेक्जर में, आपको ये कहां से मिलने वाली है सोच के बताइए। आपको ये मिलेगी टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में, जो payment to specified person section forty eight two B का होता है, जिसमें हम रिलेटिव्स को सैलरी, इंटरेस्ट, रेंट, रेम्यूनरेशन जो भी कुछ दिया है वो दिखाते हैं। तो वो वहां से आपको इंफॉर्मेशन पिक होगी, तो वहां से देख के आप यहाँ पे उसको डाल सकते हैं, राइट। तो ये चीज आपको क्लियर हो गई, आई होप सो क्लियर हो गई। तो इस बैलेंस शीट को अब मैं यहां से कट कर देता हूं। अब हमारी आ गई आईटीआर की बारी। को एप्लीकेंट यानी कि जो इंडिविजुअल है उसकी इनकम आपको कहां से पता चलनी है, वो आपको पता चलनी है आईटीआर से। तो उसके लिए आपको आईटीआर देखनी पड़ेगी। तो आईटीआर में भी आपको क्या देखना पड़ेगा, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम देखनी पड़ेगी। अब कंप्यूटेशन ऑफ, अब जैसे ग्रॉस सैलरी है, अब जैसे मैंने एक सैंपल ऑनलाइन ही निकाली हुई है, ये ग्रॉस सैलरी आपको कंप्यूटेशन में दिखी चार लाख बीस हजार रुपये, तो आपको आपके केस में कितनी दिखेगी, पचासी लाख पचास हजार रुपये। तो पचासी लाख पचास हजार रुपये आपने यहाँ पे बेनिफिट दिया नहीं, तो आपने यहाँ पे बेनिफिट दे दिया। सॉरी, यहाँ पे टैक्स को माइनस में डालना है हमने ताकि वो डिडक्ट होके आए, इसको माइनस में डालेंगे, राइट, टैक्स को माइनस में डालेंगे तो यहाँ पे माइनस होके आएगा वो।
देन हम बात करते हैं रेमुनरेशन, तो सैलरी यहाँ से दिखेगी। अब देखिए income from other sources, saving account से उसको इंटरेस्ट आया हुआ है बारह हज़ार रुपये, राइट। तो सेविंग अकाउंट से इंटरेस्ट आया हुआ है तो आपको कंटिन्यूटी देखनी पड़ेगी कि दो सालों में रेगुलरली आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर आ रहा है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अब मान लीजिए मैंने एग्जांपल के लिए यहाँ पे पॉइंट वन मिलियन का इंटरेस्ट यहाँ डाल देता हूँ कि पॉइंट वन मिलियन उसको इंटरेस्ट मिल रहा है, राइट। अब रेंट, अब रेंट को कंफ्यूज मत कर दीजिए एलआरडी प्रोडक्ट से, जो लीज रेंटल डिस्काउंटिंग वाला होता है। रेंट यहाँ पे क्या है कि आपको नॉर्मल किसी रिलेटिव से भी रेंट आ सकता है, किसी कोई फर्म से भी, नॉर्मल MSME यूनिट से भी रेंट आ सकता है। बस आपको क्या देखना है कि उसकी कंटिन्यूटी हो उस रेंट की। उस रेंट की अगर कंटिन्यूटी है, वो बैंकिंग में रिफ्लेक्ट कर रहा है, कोई लीज एग्रीमेंट साइंड है, तो यहाँ पे उसको कंसिडर कर लीजिए। कई बैंक तो लीज एग्रीमेंट और बैंकिंग की वेटिंग भी नहीं मांगते, वो कहते हैं कि अगर आईटीआर में आ रहा है तो हम ओके हैं। तो मान लीजिए उसको तीन लाख रुपए महीना रेंट आ रहा था, तो तीन लाख रुपए महीना मतलब साल का कितना हो गया, बारह तीन, twelve into three, three point six million. तो थ्री पॉइंट सिक्स मिलियन उसको रेंट आ रहा है हर साल। मान लीजिए पिछले साल में उसको वो जो रेंट था वो पिछली आईटीआर में टू पॉइंट फोर था, तो यहाँ पे इस साल इसने रेंट बढ़ा दिया तो इतना हो गया इसका रेंट, तो उसका मैंने पचहत्तर परसेंट ही कवरेज लिया। टैक्स मान लीजिए उसका पाँच लाख रुपए का, या उसने मान लीजिए वन मिलियन का टैक्स पे किया, तो वन मिलियन का यहाँ पे पे किया, वन मिलियन का यहाँ पे पे किया, सॉरी माइनस में डालना है, माइनस वन माइनस वन, तो ये उसने टैक्स पे किया हुआ है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मान लीजिए है नहीं उसका कोई। प्रॉफिट फ्रॉम बिजनेस फर्म, अगर मान लीजिए राम कुमार की कोई इंडिविजुअल प्रोप्राइटरशिप फर्म है, उससे उसको कोई प्रॉफिट आ रहा है, तो उस प्रोप्राइटरशिप फर्म को कोई एप्लीकेंट लेने की बजाय अगर आप राम कुमार के ऊपर काम कर रहे हैं तो राम कुमार की आईटीआर में से भी उसके प्रॉफिट उठा के यहाँ पे डाल सकते हैं कि उसको कितना कितना प्रॉफिट आया और कितनी कितनी उस फर्म में डेप्रिसिएशन थी। वो आपकी मर्जी है कि आपको डालना है कि नहीं डालना, राइट। तो आप इस तरह से उसकी इनकम को यहाँ पे कंबाइन कर सकते हैं। मान लीजिए उसको कोई एग्रीकल्चर इनकम आती है राम को, वो जो फॉर्म भरना होता है ना कि एग्रीकल्चर का, एग्रीकल्चर की एग्जाम्प्ट इनकम नीचे आ रही होती है, तो आप एग्रीकल्चर इनकम को भी अदर सोर्सेज में ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको कोई फॉर्म जे टाइप कुछ होता है, मेरे को ध्यान में नहीं आ रहा, तो आपको उसका प्रूफ लेना पड़ेगा, जमाबंदी हो या उसकी कॉपी लेनी पड़ेगी कि भाई उसके पास इतनी किले जमीन पड़ी है जिसके ऊपर उसको एग्रीकल्चर की कमाई हो रही है। तो जो भी आप इनकम यहाँ पे कंसीडर करें, कहने का मतलब क्या है, जो भी आप फंडामेंटल क्या है कि जो आप इनकम यहाँ पे कंसीडर करें तो आपके पास एक बैक ऑफ द माइंड या आपके सामने इसका कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होना चाहिए कि ये इनकम एग्जिस्ट करती है। अब मान लीजिए कई लोग क्या करते हैं, मान लीजिए राम कुमार की वाइफ है मीना, तो मान लीजिए मीना की आईटीआर में इनकम आ रही है स्टिचिंग इनकम, ये ट्यूशन इनकम, आपको पता ही है ना, ये तो स्टिचिंग इनकम ट्यूशन इनकम तो हम ऐसे दिखाने के लिए डाल देते हैं आईटीआर में, एक्चुअल में तो किसी को नहीं हो रही होती, ये तो कच्चे पक्के पैसे करने के लिए आईटीआर दिखाने के लिए हम डाल देते हैं। तो ट्यूशन इनकम स्टिचिंग इनकम का क्या प्रूफ है? कोई प्रूफ ही नहीं होता ट्यूशन इनकम स्टिचिंग इनकम का, वो हर साल दिख रही होगी आपको ना, वो करती होगी एक्चुअल में ट्यूशन इनकम या स्टिचिंग इनकम। हो सकता है कि केस में हो एक्चुअल में, but rather more the more उसके सर्कमस्टांस क्या है कि ऐसा होता नहीं है। तो कोई भी इनकम आप जिसको एलिजिबल मान रहे हैं आपकी एलिजिबिलिटी कैलकुलेशन के लिए, तो आपके पास आइडली उस चीज का एविडेंस होना चाहिए कि वो इनकम एक्चुअल में एग्जिस्ट करती भी है, कोई हवा में इनकम नहीं है। अगर आप इस तरह से आंखें बंद करके, नॉर्मली बैंकिंग में क्या हो रहा है, आंखें बंद करके कर रहे हैं, कोई चीज को इसको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा, सीधा सीधा काम कर रहा है। तो आँखें बंद करके काम करेंगे तो आप फंस जाएँगे कल को, ठीक है, इस चीज़ में। तो ये आपने मान लीजिए उसका ले लिया तो अब देखिए आपके पास टोटल इनकम आ गई। टोटल इनकम अगर आ गई, उसको डिवाइड बाय ट्वेल्व किया तो ये मंथली इनकम आ गई। ये आपकी प्रपोज्ड ऑब्लिगेशंस हैं। तो ये फॉयर की कैलकुलेशंस यहाँ पे आ, इसको मिलियन में करना पड़ेगा। ये जो प्रपोज्ड ईएमआई है आपकी, इसको डिवाइड बाय टेन लाख करना पड़ेगा, क्योंकि वो मिलियन में नहीं आ रहा यहाँ पे। इसको हमने मिलियन में कन्वर्ट कर लिया। तो आपको फॉयर खाली हमें यहाँ पे दिख रहा है कि उसकी 17 मिलियन की मंथली इनकम है, सतारह मिलियन की मंथली इनकम है, एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशन ज़ीरो हैं। फॉर एग्जांपल, हालाँकि हमें पता है कि उसका ब्याज का खर्चा ही 16 मिलियन का था, तो एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस तो ऑब्वियसली हैं, राइट। तो दो मिलियन की नए प्रपोज लोन की ईएमआई है क्लाइंट की, ठीक है। तो 11.67 परसेंट का उसका फॉयर है, 57 परसेंट की एलटीवी है, तो combined FOIR plus LTV 68.81 percent के हैं, राइट। तो ये हमें इतना अभी तक समझ में आया। तो अब हमने ये ये काम करने के बाद हमें अब ऑब्लिगेशन शीट बनानी है कि उसकी क्या क्या ऑब्लिगेशंस हैं एक्चुअल में एग्जिस्टिंग जो चल रही हैं, राइट। तो मैंने कॉन्सेप्ट ऑफ ऑब्लिगेशन में आपको काफ़ी कॉन्सेप्ट्स इसके बताए हैं, तो आपको उस वीडियो को रेफर कर लेना चाहिए इसको समझने से पहले। तो इसको ऑब्लिगेशंस को हम कहाँ से ढूँढने की कोशिश करेंगे, उसकी बैंक स्टेटमेंट से, आईटीआर से, उसके सिबिल रिपोर्ट से, जहाँ पे भी हमें पता लग सके कि उसकी कोई ऑब्लिगेशन है, तो वहाँ से उसको ढूँढने की कोशिश करेंगे। तो ये पेज मैं बंद कर देता हूँ, इसकी हमें हमें नीड नहीं है। उसके बाद मैं आता हूँ इसके ऊपर, राइट, इसके ऊपर ये देखिए। अब देखिए, मान लीजिए आज 2023 चल रहा है, आपके क्लाइंट का आपने सिबिल ओपन किया तो ये आपके सामने इस तरह का कोई लोन दिख रहा है, पचास लाख रुपए, पचास लाख रुपए, तीस जुलाई बीस को लिया था, छः ग्यारह बाई बीस की रिपोर्टिंग है, उसके बाद कोई रिपोर्टिंग है ही नहीं, गारंटर कैपेसिटी में लोन था और कोई उसके बाद लेटेस्ट अपडेशन नहीं है। क्लाइंट से पूछ लीजिए कोई चल रहा था या नहीं चल रहा था। कई बार लोन सैंक्शन करवा लिया जाता है, लिमिट सेटअप हो जाती है, पर क्लाइंट डिसबर्स नहीं करवाता, तो दो तीन साल कोई रिपोर्टिंग नहीं आई तो इसको इग्नोर मार सकते हैं इस लोन को, तो इसकी ऑब्लिगेशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद अब मान लीजिए आपके सामने ये लोन आ गया इस तरह से, तो क्लाइंट का ये लोन दिख रहा है, तो इसको आप नोट कर लीजिए। यहाँ पे नेम ऑफ द बैंक आपको पता नहीं है, टाइप यहाँ पे लिखा है business loan, business loan लिखा, और सॉरी ये इंडिविजुअल सिबिल है, इंडिविजुअल सिबिल खोला हुआ मैंने, तो business loan लिख लीजिए, business loan लिखा। टोटल टेन्योर यहाँ पे आपको पता नहीं चल रहा कितना टोटल टेन्योर है, छोड़ दीजिए। पेंडिंग टेन्योर आपको नहीं पता चल रहा कितना पेंडिंग टेन्योर है, छोड़ दीजिए। आउटस्टैंडिंग यहाँ पे लिखी हुई है 14.23 मिलियन, तो 14.23 मिलियन की आउटस्टैंडिंग यहाँ पे लिख दीजिए। ईएमआई इसकी लिखी हुई है चार लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये। ईएमआई हालाँकि यहाँ पे लिखी होती है, पर ये जो एक्चुअल पेमेंट भी होती है ना, ये भी ईएमआई की ही पेमेंट होती है।
तो चार लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये की ई एम आई यहाँ पे लिखी गई है क्लाइंट की। तो यहाँ पे लिख दीजिए। अब यहाँ पे आपको सिंपल ये देखना है कि इसको ऑब्लिगेशंस में लेना है कि नहीं लेना, ये आपने डिसीजन लेना है। तो मैंने आपको कई फंडर्स बताए हुए हैं कि कई लोन्स जिनका आउटस्टैंडिंग एक लाख रुपए से नीचे रह गया उनको लोग बैंक ऑब्लिगेशंस में लेते नहीं। कोई लोन जिसका बैलेंस टेन्योर बारह महीने या उससे कम रह गया है, बैलेंस टेन्योर, पेंडिंग टेन्योर, तो उसको यहाँ पे लेते नहीं। कई लोन्स जिनका हमें ना टेन्योर पता लग रहा है, ना कुछ ईएमआई पता लग रही है, ना टोटल टेन्योर पता लग रहा है, ना ब्याज पता लग रहा है, तो हम मान के चलते हैं कि वो तीन साल का लोन है, तो उसको तीन साल के हिसाब से हम उसका टेन्योर डाल के उसकी ईएमआई ईएमआई कैलकुलेटर से खुद कंप्यूट कर लेते हैं, तो उसको उस हिसाब से डाल देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये मैंने आपको कंसेप्ट ऑफ ऑब्लिगेशंस में चीज़ें क्लियर करवाई हुई हैं। तो यहाँ पे उसको डाल दिया ऑब्लिगेशंस को, ऑब्लिगेशन को, राइट। तो इस तरह से सिबिल्स में से आपने एक एक डाटा को पिक करी जाना है और यहाँ पे उसका एक एक्सेल में अपडेट करी जाना है और उसके बाद आपने अपने दिमाग लगा के उसके ऊपर डिसीजन देना है कि इसकी ईएमआई डालनी है तो कितनी डालनी है, इसकी ऑब्लिगेशन डालनी है तो कितनी डालनी है, किस हिसाब से लेनी है। कई ऑर्गेनाइजेशन की इंटरनल गाइडलाइंस भी होती हैं इसके रिगार्डिंग, तो आपको उनके अकॉर्डिंगली इसको फॉलो करना है, राइट। तो हालांकि मैं इस पेज को हटा देता हूँ। अब मैं दो तीन पेज खोलता हूँ कमर्शियल सिबिल के। अब देखिए कमर्शियल सिबिल में जैसे शॉर्ट टर्म लोन आ रहा है सत्तर हज़ार रुपये का, जिसका नाइन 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 का बैलेंस है, ठीक है। तो इस तरह के लोन को आप क्या ही ऑब्लिगेशन में कंसीडर करेंगे, इस तरह के लोन को छोड़ दीजिए, ऑब्लिगेशन नोट कर लीजिए, यहाँ पे एक्सेल में नोट कर लीजिए, पर ऑब्लिगेशन में यहाँ पे ईएमआई उसके कुछ मत डालिए, जीरो कर दीजिए और कंसीडर्ड फॉर ऑब्लिगेशन नो कर दीजिए और साथ में रिमार्क्स लिख दीजिए कि मैं क्यों नहीं ले रहा ऑब्लिगेशन में, राइट। तो छोड़ देते हैं इसको और देखते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल ये लोन है, ओवरड्राफ्ट आ रहा है साठ लाख रुपए का। अब मान लीजिए यहाँ पे लिख दीजिए आपने, आ, आपको बैंक का नाम तो पता नहीं, यहाँ पे आपने ओवरड्राफ्ट लिख दिया। अब जब आप ये एक्सेल शीट बनाएंगे ना तो आपके पास क्लाइंट मीटिंग करना बड़ा आसान हो जाता है। क्लाइंट के पास जानी है, आपने ये एक्सेल शीट खोलना है और जब सामने पूछना कि सर ये आपके सिबिल में ओडी लिमिट आ रही है। अब यहाँ पे आप इसको जितना मर्जी डिटेल्ड बना सकते हैं कि loan sanction date, last reporting date, total tenure, ये वो सब कुछ जितनी मर्जी डिटेलिंग ऐड कर लीजिए। तो क्लाइंट के पास बैठ के ये एक्सेल शीट खोल लीजिए, उस क्लाइंट के पास या उसके अकाउंटेंट के पास, और एक एक लोन की पूरी डिटेल लिखते जाइए, जो जो वो बताता जाए, जो रीपेमेंट शेड्यूल चाहिए वो लेते जाइए, जो बैंक स्टेटमेंट वो बताता है कि इसमें से ईएमआई जा रही है उसकी बैंकिंग लेते जाइए। तो बड़ा आसान हो जाता है कई बार काम करना। अब ओवरड्राफ्ट लिमिट है साठ लाख रुपए की, इसका कोई टेन्योर तो होता नहीं है, आउटस्टैंडिंग तो इसकी पूरी होती है सिक्स साठ लाख यानी सिक्स मिलियन हो गया। तो इसका हम क्या ऑब्लिगेट करेंगे, इसका हम ब्याज ऑब्लिगेट कर देंगे। सिक्सटी मिलियन का ब्याज दस परसेंट के हिसाब से या नौ परसेंट के हिसाब से डाल देते हैं, ब्याज डाल दिया हमने इसका, राइट। इसमें कोई ईएमआई प्रिंसिपल तो, तो, तो होता नहीं है, तो यस कर दीजिए इसको, ठीक है। इसको अब बंद कर देते हैं। देन उसके बाद लास्ट पेज है। अब देखिए यहाँ पे ये लोन आ रहा है उनतीस लाख रुपए का। उनतीस लाख रुपए के लोन में ओवरड्यू भी है, तो आप अपने रिमार्क्स में लिख सकते हैं पंद्रह नवंबर इक्कीस को हुआ था सैंक्शन, साठ महीने का टेन्योर है इसका, तो इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। Loan number two.
टाइप अदर अदर लिखा हुआ है लोन का। टोटल टेन्योर आपको पता है सिक्सटी मंथ्स है इसका। पेंडिंग टेन्योर आपको पता नहीं है, हालाँकि आप पता लगा सकते हैं। पंद्रह नवंबर इक्कीस को अगर सैंक्शन हुआ था तो दिसंबर में पहली ईएमआई गई होगी, तो साठ महीने का टेन्योर है। तो दिसंबर इक्कीस में अगर पहली ईएमआई गई तो एक ईएमआई दिसंबर इक्कीस में चली गई, बारह की बारह ईएमआई पूरे 2022 कैलेंडर ईयर में चली गई, टोटल तेरह ईएमआई हो गई। अभी हम मार्च के महीने में बैठे हैं, तो मोटा मोटा तीन ईएमआई और चली गई, तो सोलह ईएमआई निकल गई होंगी इसकी अब तक मार्च के एंड तक। सोलह निकल गई होंगी तो सिक्सटी माइनस सोलह तो फोर्टी फोर मंथ्स का पेंडिंग टेन्योर होगा इसका। आउटस्टैंडिंग इसका कितना लिखा हुआ है? टू पॉइंट नाइन टू। हालाँकि कैलकुलेशन गलत है, ये सिबिल उस उन्हीं दिनों का ही है, ये दिसंबर जनवरी 2021 के, फेब 2022 के या मार्च 2022 का ही सिबिल है, तो इस वजह से कैलकुलेशन पे मत जाइए। तो आउटस्टैंडिंग जो भी होगा उसको लिख दीजिए। ईएमआई, यहाँ पे ईएमआई नहीं लिखी हुई, अगर ईएमआई नहीं लिखी, आपके पास टेन्योर है साठ महीने का, आप एवरेज दस परसेंट ब्याज का लगाइए, साठ महीने टेन्योर के हिसाब से ईएमआई कैलकुलेटर पे ईएमआई कैलकुलेट कर लीजिए और वो ईएमआई यहाँ पे डाल दीजिए। अगर आपके पास टेन्योर भी यहाँ पे मेंशन ना होता, क्लाइंट भी नहीं बता रहा होता, कोई प्रूफ भी ना दे रहा होता, तो इसको तीन साल का मान के ऑब्लिगेट कर देते, जो नॉर्मली बैंकों की पॉलिसी होती है, राइट। तो उसको यहाँ पे ऑब्लिगेशन में लेना ही लेना यहाँ पे आप कंसीडर कर सकते हैं। तो इसको भी हम बंद कर देते हैं। तो इस तरह से सिबिल के सारे लोन्स जो एप्लीकेंट को एप्लीकेंट्स के हैं उनकी डिटेलिंग बनाते जाएँ और उनकी ऑब्लिगेशंस और इनकम्स को कंसीडर करते जाएँ, राइट। तो जब ये आप कर लेंगे कंसीडर, देन आपके पास एक टोटल ऑब्लिगेशंस निकल के आएँगी यहाँ पे, जिनको आप ले रहे हैं, जिनको आप ऑब्लिगेशन में नो लिख रहे हैं उनको यहाँ पे मत लीजिए, और इन सब का आप टोटल लगाइए। ये चार लाख सोलह हज़ार आठ सौ पचास को भी हम उसमें कंसिडर कर लेते हैं मिलियंस में। तो आपकी यहाँ पे जो ऑब्लिगेशंस बन के आई हैं, मैं सिंपल टोटल लगाऊँगा, ये बन के आई हैं आपकी पॉइंट नाइन फाइव। जस्ट समझाने के लिए है, हालाँकि आपको पता है कि जो मैं केस की एग्जांपल ले रहा हूँ इसकी ऑब्लिगेशंस तो करोड़ों में होगी, पॉइंट नाइन फाइव। तो मैं आपके सामने अगर एग्जांपल भी लेके चलूँ, आपकी यहाँ पे कमाई कितने की निकल के आ रही है, 17.38 मिलियन की निकल के आ रही है। उसकी ब्याज की ऑब्लिगेशन ही सिर्फ 16.52 मिलियन है लेटेस्ट, 16.52 मिलियन की ब्याज की ऑब्लिगेशन है, प्रिंसिपल की तो इससे ऊपर भी होगी ऑब्लिगेशन। तो मैं अगर खाली यहाँ पे ब्याज भी डालूं 16.52 का, अगर मैं ब्याज भी डाल दूँ यहाँ पे अकेला एग्जिस्टिंग में, तो आप खुद सोच के चलिए कि उसका फॉयर कहाँ पे पहुँच जाएगा। 16.52 का अगर मैंने यहाँ पे वो डाल दिया तो उसका फॉयर तो 2.02 और ये 18 पॉइंट समथिंग हो गया, और ये फॉयर की कैलकुलेशंस में कुछ गलती है, तो ये आपका 100% से ऊपर हो जाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि ये आपका 16.52 प्लस 2.02 तो ये 18.54 है, तो 18.54 डिवाइड बाय 17.39 इंटू इंटू हंड्रेड, तो 106% बनता है ये। तो 106% आपका फॉयर होगा यहाँ पे। तो एक सेकंड इस फॉर्मूले को दोबारा रिविजिट कर लेते हैं। एग्जिस्टिंग ऑब्लिगेशंस हमने डाली हैं 16.52 हाँ, तो वो थोड़ा सा, अ, यहाँ पेरेंथेसिस ऐड करने का फ़र्क था, तो इस वजह से फॉर्मूला गलत आ रहा था। तो आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो इस हिसाब से आपकी ये इनकम और ऑब्लिगेशंस यहाँ पे कंप्यूट होनी है। अगर आप बोर नहीं हुए हैं ज़्यादा तो मैं आपके साथ एक और बैलेंस शीट, एक और profit and loss account discuss करना चाहूँगा। ये वाला, ये वाला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो सिंपल, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका, माफ़ कीजिएगा। तो अभी नीचे सब कुछ वैसे ही रहने देते हैं, जस्ट यहाँ पे आपको मैं कैलकुलेशन कुछ दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए 4.12 है ये आपका मिलियंस में देखा जाए तो। तो एक बार मैं इन सबको इरेज कर ही देता हूँ, जस्ट आपको समझाने के लिए है ये, हालाँकि इसका, अ, कोई आपको वो नहीं है। अगर आप लेक्चर अभी क्लोज भी करना चाहें तो कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। इसको मैं अभी ज़ीरो कर रहा हूँ। चलिए, समझाने का जस्ट एक छोटा सा मोटिव क्या है। अब देखिए 4.11 है तो मैं यहाँ पे 4.12 लिख देता हूँ, 4.12। मैं कह रहा हूँ बंदा इतना नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स कमा रहा है। तो अब मैं यहाँ पे देखता हूँ, इसके एक्सपेंसेस पे नज़र मार रहा हूँ, आ, सारे एक्सपेंसेस नॉर्मल नज़र आ रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे बैड डेट्स का खर्चा, बैड डेट्स का खर्चा हर साल तो होता नहीं है बैड डेट्स, तो चलो 4 लाख का ही है तो मैं इसको इग्नोर मार देता हूँ। उसके बाद मैं ऊपर आया, ऊपर आया तो यहाँ पे देखा loss on sale of machinery 2 lakh रुपए। ये loss on sale of machinery 2 lakh रुपए तो बार बार होता नहीं है, तो मैं यहाँ पे क्लाइंट को बेनिफिट दूँगा इसका कि पॉइंट टू कि ये प्रॉफिट तो इसका मतलब ये तो लॉस इसका नाजायज लॉस हुआ है, तो ये आगे फ्यूचर में मैं नहीं प्रेडिक्ट कर रहा कि अगले 10 सालों में loss on sale of machinery इसको होता रहेगा। तो अब इनकम साइड पे आ जाते हैं। इंटरेस्ट इनकम दस हज़ार रुपये की माइनस पॉइंट जीरो वन, इसको तो अदर सोर्स की इनकम मानेंगे ना, पॉइंट जीरो वन को, इसको नॉर्मल इनकम से हटा देते हैं। ड्यूटी ड्रॉबैक एक्सपोर्ट बिजनेस है तो नॉर्मल इनकम है, ये भी नॉर्मल इनकम है, नॉर्मल इनकम है। इंश्योरेंस सेटलमेंट 3 लाख रुपए, इंश्योरेंस सेटलमेंट माइनस पॉइंट थ्री। अब ये जो इंश्योरेंस इनकम है ये तो कोई अदर सोर्स की इनकम में भी नहीं लेके जा सकता, अदर सोर्सेज ऑफ इनकम में भी वही इनकम लेके जाऊँगा जिसकी कंटिन्यूटी के चांसेस हो या कंटिन्यूटी रह रही हो जिसकी, तो इसको तो मैं बिल्कुल इग्नोर करूँगा। बैड डेट्स रिकवर्ड, तो बैड डेट्स रिकवर भी यूनिक इनकम है, ये भी हर साल होते नहीं है, तो मैं इसको यहाँ पे भी उड़ाऊंगा बैड डेट्स रिकवर्ड को भी। मिसलेनियस इनकम अगर 1 लाख रुपए की है तो इसको चलो अगर मैं बेनिफिट देना भी चाहूँ तो यहाँ से हटा दूंगा और यहाँ पे पॉइंट वन को ऐड कर दूंगा।
अमाउंट रिटर्न ऑफ पचास हज़ार रुपये छोड़ देता हूँ, छः लाख और तीन लाख ये तो ऑपरेटिंग इनकम ही है, ठीक है। तो ये जस्ट आपको समझाना चाहता था कि भाई अगर कैलकुलेशंस में कई बार इन चीज़ों की एडजस्टमेंट्स भी हमें इस तरह से करनी पड़ती हैं। आई होप आप इसने इस चीज़ को समझा होगा, अच्छे से ग्रेस्प किया होगा, एंजॉय भी किया होगा। तो बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा नई चीज़ों के साथ। Thank you very much guys.